हेलो एवरीवन, तो आज अपन chemistry का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसका नाम है अपने पास रासायनिक विज्ञान की कुछ मूल अवधारणाएं। तो क्लास इलेवेंथ के अंदर अपन रासायनिक विज्ञान को एकदम जीरो लेवल से स्टार्ट करते हुए अपर लेवल और हायर लेवल तक जाएंगे, ठीक है। तो इसके अंदर अपन को बेसिकली क्या पढ़ना है इस चैप्टर के अंदर, सबसे पहला चैप्टर है, सबसे महत्वपूर्ण चैप्टर है, क्योंकि इस चैप्टर का अंतिम जो चैप्टर होंगे अपने पास, अध्याय होंगे, उनमें इसका उपयोग पूर्ण रूप से होता रहेगा। तो इसीलिए इसका नाम ही क्या है कि मूल अवधारणाएं रासायनिक विज्ञान की। अब रसायन विज्ञान अगर अपन को पढ़ना है तो उसके कुछ एक अपन को मूल बिंदु जो होते हैं उसका ज्ञान होना चाहिए। समझ पा रहे हैं ना भाई मेरी बात है। अब यहाँ पे देखो कि सबसे पहले नाम ही शुरू हो रहा है कि रसायन विज्ञान। तो रसायन विज्ञान होती क्या है? अब रासायनिक विज्ञान को जानने से पहले थोड़ा इसका इतिहास देखेंगे कि रसायन विज्ञान कैसे शुरू हुई थी, ठीक है। तो इसके बारे में आज अपनी पूरी चर्चा रहेगी, रसायन विज्ञान क्या है, इसका जनक कौन है, ठीक है, और द्रव्य क्या होता है, द्रव्य के प्रकार क्या है, ठीक है, और उनके प्रकारों को भी अपन गहन रूप से अध्ययन करेंगे, ठीक है। तो चैप्टर के अंदर अपन को बस यही पढ़ने हैं कि मूल अवधारणाएं क्या है इस चैप्टर की, ठीक है। तो आज का lecture शुरू करते हैं, और जिन स्टूडेंट के पास इस lecture, इस पर्टिकुलर lecture के नोट्स नहीं है तो वो जाके डाउनलोड कर सकता है, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर गिवन है। तो देखो, सबसे पहले बात करते हैं रसायन विज्ञान होती क्या है। रसायन विज्ञान क्या है, सबसे पहले अपन को ये ज्ञान होना चाहिए इस चीज़ का कि रसायन विज्ञान क्या है। तो रसायन विज्ञान की डेफिनेशन देखो, कुछ एक बताते हैं कि अभिक्रिया जो रासायनिक होती है, रासायनिक अभिक्रिया, उसका अध्ययन करना, ठीक है, और जो रासायनिक तत्व होते हैं उनका अध्ययन करना, ठीक है। पर जो इसकी एकदम करेक्ट डेफिनेशन है वो आपको ये मिलेगी कि विज्ञान की वह शाखा, विज्ञान की वह शाखा जिसके अंदर या फिर जिसके अंतर्गत द्रव्य का अध्ययन होता है, द्रव्य का अध्ययन होता है, ये इसकी डेफिनेशन एकदम करेक्ट है, जिसे कोई नहीं झुकला सकता। विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत क्या होता है, द्रव्य का अध्ययन होता है। ये इसकी सबसे सरलतम परिभाषा है कि रसायन विज्ञान क्या होती है। अब रासायनिक विज्ञान है वो बहुत जगहों पे काम आती है। अपने दैनिक जीवन में ले लो, अपन जो भी चारों तरफ देख रहे हैं रसायन विज्ञान से संबंधित है, ठीक है। अगर आप अपने कपड़े, जूते, ठीक है, सॉक्स हो गए, अपनी तरफ जो ये लगा हुआ है बोर्ड है, लकड़ी है, घर है, या फिर कोई भी चीज़ ले लो, उसके अंदर रसायन का फुल उपयोग होता है। खाने के पदार्थों में भी होता है, युद्ध के क्षेत्र में होता है, कृषि के क्षेत्र में भी होता है, ठीक है। समझ पा रहे हो ना भाई मेरी बात की, लगभग सारी जगहों पे क्या होता है, यहाँ पे रसायन विज्ञान का उपयोग लिया जाता है। कोई भी क्षेत्र हो, भले औद्योगिक क्षेत्र ले लो, ठीक है, तो वहां पर भी क्या होता है, रसायन विज्ञान का पूरा उपयोग लिया जाता है। अब अगर अपन बात करें तो इसके जनक कौन है, तो इसके जनक है एंटोइन लावोसिए। एंटोइन लावोसिए ये इसके जनक है, ठीक है, जिसको अपने रसायन विज्ञान का जनक कहते हैं या फिर पिता कहते हैं, ठीक है, लावोसिए एंटोइन। अब यहाँ पे देखो भाई, पहले अगर बात करें तो रसायन विज्ञान की मुख्यतः कितनी शाखाएं होती है, तो रसायन विज्ञान की मुख्यतः शाखाएं होती है तीन। सबसे पहली को अपन बोलते हैं अकार्बनिक या अजैव रसायन, जिसको अंग्रेजी में लिखते हैं इनऑर्गेनिक chemistry, इनऑर्गेनिक chemistry. दूसरी है कार्बनिक रसायन या फिर इसको बोलते हैं जैव रसायन, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं ऑर्गेनिक chemistry. और एक आखिरी जो इसकी ब्रांच है, जो शाखा है, वो है भौतिक रसायन, भौतिक रसायन यानी फिजिकल chemistry. ये तीन इसकी मुख्यतः शाखाएं चलती है अपने सिलेबस के अंदर, ठीक है। इलेवेंथ ले लो या ट्वेल्थ ले लो, तीन मुख्यतः शाखाएं इसके अंदर चलेगी, ठीक है। अकार्बनिक का मतलब बिना कार्बन के, कार्बन नहीं होना चाहिए, और कोई सा भी तत्व का अगर अपन अध्ययन कर रहे हैं तो वह अजैव रसायन के अंतर्गत आएगा। दूसरी बात, कार्बनिक रसायन की अगर बात हो रही है तो कार्बनिक रसायन के अंदर क्या होगा, केवल कार्बन की ही कार्बन की क्या होगी, अध्ययन होगा। भौतिक रसायन के अंदर क्या होता है कि जो फॉर्मूले है, डेरिवेशन है, विलयन है, ये सारे कुछ क्या होते हैं अपने पास भौतिक रसायन के अंदर आते हैं। उष्मागतिकी है, ठीक है, साम्यावस्था है, ये सारे किसके अंतर्गत आते हैं, भौतिक रसायन के अंदर आते हैं।
तो ये अपने मुख्यतः क्या हो गए कि रसायन विज्ञान की शाखाएं हो गई। अब जैसा कि अपने रसायन विज्ञान की परिभाषा में लिखा है कि द्रव्य, द्रव्य का अध्ययन, तो द्रव्य क्या होता है, तो इसके बारे में अभी अपन को पता होना चाहिए कि भाई द्रव्य क्या होता है। द्रव्य क्या है कि वह पदार्थ या कोई भी आप सामग्री लो, वह पदार्थ जिसका द्रव्यमान हो, द्रव्यमान यानी आप शॉर्ट में कहे तो भार हो, ठीक है, वह स्थान घेरती है, स्थान घेरती हो उसे द्रव्य कहते हैं। आपके आसपास जितनी भी चीज़ें दिख रही है, ठीक है, वो सारी की सारी द्रव्य है, उनके अंदर भार है, उनके अंदर वजन है या फिर द्रव्यमान है, वह जगह भी घेर रही है। ये मार्कर ले लो, जैसे मेरे पास मार्कर है, ये देखो ये मार्कर है, इसके अंदर कुछ ना कुछ भले ही जीरो पॉइंट दो तीन चार ग्राम ही हो, ठीक है। अब यहाँ पे इसके, इसका द्रव्यमान है और ये जगह भी घेर रही है, तो इसका मतलब क्या हो गया, मार्कर एक क्या है, द्रव्य है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। तो ये द्रव्य हो गया कि द्रव्य क्या होता है कि वह पदार्थ जिसका द्रव्यमान होता है और वह जगह घेरती है तो उसको क्या बोलते हैं, अपने द्रव्य बोलते हैं। अब देखो मुख्यतः द्रव्य को कैसे विभाजित किया जाता है वो देख लेते हैं। तो द्रव्य का जो वर्गीकरण है वो दो प्रकार में किया जाता है या दो भागों के अंदर तोड़ा गया है। कौन कौन से हैं देखो, एक तो है भौतिक वर्गीकरण या फिर द्रव्य का भौतिक वर्गीकरण, और एक है रासायनिक वर्गीकरण। रासायनिक वर्गीकरण, ये दो यहाँ पे क्या है, द्रव्य की मुख्यतः क्या है, जो वर्गीकरण है वो एक तो है भौतिक वर्गीकरण और एक है रासायनिक वर्गीकरण। दो वर्गीकरण के अंदर तोड़ दिया कि द्रव्य कितने प्रकार के होते हैं। भौतिक वर्गीकरण के अनुसार जो द्रव्य होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। एक तो होता है ठोस, एक होता है द्रव और एक होता है गैस। ये है भौतिक वर्गीकरण। और जो रासायनिक वर्गीकरण है उसके होते हैं दो प्रकार। उसके कितने प्रकार होते हैं? दो प्रकार होते हैं। कौन कौन से होते हैं? इसके अंदर अपने पास एक तो होता है शुद्ध पदार्थ। क्या होता है? शुद्ध पदार्थ। दूसरा अपने पास जो है वो है मिश्रण।
रसायन वर्गीकरण के अनुसार क्या हो गया? शुद्ध पदार्थ और मिश्रण। अब शुद्ध पदार्थ जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है तत्व और एक होता है यौगिक। और यौगिक होते हैं दो प्रकार के, एक तो हो सकता है कार्बनिक और एक हो सकता है अकार्बनिक, यानी या तो उसके अंदर कार्बन है या फिर उसके अंदर कार्बन नहीं है। और मिश्रण भी दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है सहमांगी मिश्रण, सहमांगी मिश्रण, और एक होता है विषमांगी मिश्रण, विषमांगी मिश्रण। तो दो प्रकार के मिश्रण हो गए। तो मैंने क्या कहा कि द्रव्य का वर्गीकरण दो प्रकार से आप कर सकते हैं, एक तो है भौतिक वर्गीकरण और एक है अपने पास रासायनिक वर्गीकरण। भौतिक वर्गीकरण में आप आगे तीन भागों के अंदर और तोड़ सकते हो, ठोस, द्रव्य और गैस। और रसायन जो वर्गीकरण है उसको भी आप दो भागों के अंदर तोड़ सकते हो, एक है शुद्ध और दूसरा है मिश्रण। अब शुद्ध को भी दो भागों के अंदर तोड़ते हैं, एक है तत्व और एक है यौगिक। यौगिक दो प्रकार के होते हैं, या तो कार्बनिक होगा या अकार्बनिक होगा। फिर है मिश्रण। मिश्रण क्या होता है? सहमांगी मिश्रण हो सकता है या फिर विषमांगी मिश्रण हो सकता है। अब देखो अपन को क्या पढ़ना है, पहले पहले भौतिक वर्गीकरण को इन डेप्थ पढ़ते हैं, ठीक है। ठोस, द्रव्य और गैस। जैसा कि देखो आपने छोटी क्लासों के अंदर इनके मध्य का अंतर पढ़ लिया होगा, तो एक बार यहाँ पे लिखा के एक बार रिवाइज करवा देते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर ज़्यादा आपको टाइम वेस्ट करवाएंगे नहीं। रासायनिक वर्गीकरण के अंदर शुद्ध और मिश्रण होते हैं, जो कि आपने पहले से पढ़ रखे हैं, फिर भी एक बार इसकी क्विक रिवीजन अपन देख लेंगे, तत्व और यौगिक की, ठीक है। और मिश्रण, सहमांगी मिश्रण और विषमांगी मिश्रण, जैसा कि आपको पता होगा, सहमांगी यानी कि अगर आराम से मतलब सारी जगह पे घुल जाए, ठीक है, जो पदार्थ आप उसके अंदर डाल रहे हो विलयन के अंदर, ठीक है, तो वो घुल जाए और वो नहीं घुलता, तो ये नॉर्मल होते हैं। तो इनकी भी डेफिनेशन एक बार लिखा के आपको उदाहरण वगैरह बता के और इसको यहाँ पे स्टॉप कर देंगे, ठीक है। तो ज़्यादा तो इसमें समय बर्बाद नहीं करेंगे, बेसिक बेसिक बातें हैं जो कि आपको बता देंगे, ठीक है। तो पहले आप ये इतना डाटा है वो नोट कर लीजिए, ठीक है, और उसके बाद अपना आगे चलते हैं, तो कर लीजिए। तो अब अपने आगे चलते हैं, ठोस, द्रव्य और गैस के मध्य अपन अब अंतर पढ़ेंगे। देखो कैसे अंतर है इसमें। आकार, सबसे पहले गुणधर्म है वो आकार है। ठोस का आकार निश्चित होता है, द्रव्य का अनिश्चित है और गैस का भी अनिश्चित है।
जैसा कि देखो आपको भी पता होगा कि अगर अपन कोई ठोस वस्तु लेते हैं तो उसका आकार निश्चित होता है, एक निश्चित आकार के अंदर वह ढला हुआ होता है। अगर द्रव्य लेते हो तो द्रव्य को आप कहीं पर भी अगर छोड़ोगे, ठीक है, तो वो बहने लगेगा और एक अनिश्चित सा आकार बना लेगा। तो द्रव्य का भी आकार क्या होता है, अनिश्चित है। और गैसों का कहना ही क्या, ठीक है, वो तो सबसे ज़्यादा अनिश्चित आकार में रहती है, ठीक है, तो ये चीज़ है। फिर अपने पास है आयतन। आयतन है वो ठोसों का निश्चित होता है, द्रव्य का भी निश्चित होता है, पर गैस का अनिश्चित होता है। आयतन यानी आप समझ सकते हो कि लीटर, मिलीलीटर वगैरह ये होते हैं, ठीक है। तो जो ठोस होते हैं उनका आयतन निश्चित होता है, ठीक है। द्रव्य का भी क्या होता है, निश्चित होता है, लीटर मिलीलीटर के अंदर नापते हैं इसको, परंतु गैसों का अनिश्चित होता है। हालांकि गैस का लिखते हैं कि एक लीटर एक मिलीलीटर, ठीक है, आयतन लिखते हैं गैसों का, पर वो कौन सा लिखते हैं, जब आप अपने पास अध्याय पाँच आएगा, ठीक है, गैसों के नियम है वगैरह उनमें, तो वहाँ पे आपको बताया जाएगा, एक नियम आएगा जिसको कहते हैं डाल्टन का आंशिक दाब नियम, ठीक है। तो उसके अंदर आप देखोगे कि गैसों को जिस पात्र के अंदर रखते हैं वह वही आयतन घेर लेती है, तो उसका आयतन अनिश्चित होता है। चाहो तो आप गैस को एक लीटर बक्से में रखो, चाहो तो आप दस लीटर में रखो, वह पूरा आयतन घेर लेगी, ठीक है। तो इसलिए इसको भी अनिश्चित बता दिया गया है। समझ में आ गई भाई बात है। अब देखो तीसरे नंबर पर है घनत्व है। ठोसों का घनत्व होता है अधिकतम, द्रव्य का होता है मध्यम और गैसों का होता है न्यूनतम। घनत्व जैसे क्या हो गया कि कोई चीज़ कितनी बंधी हुई है, समझ में आ रही है ना भाई, आप रसायन के अंदर ये समझिए एक बार कि कोई चीज़ कितनी बंधी हुई है, ठीक है, उसको अपन क्या बोल देंगे, घनत्व, ठीक है। हालांकि क्या होता है, द्रव्यमान बट्टे आयतन होता है, ठीक है, तो ये चीज़ है। अगर ठोसों में देखो तो द्रव्यमान भी अधिकतम ही रहता है, ठीक है, और जो आयतन होता है वो कम रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका घनत्व अधिकतम हो जाएगा, द्रव्य का मध्यम होता है, ठीक है, घनत्व ना तो ज़्यादा होता है और ना ही कम, ठीक है, एकदम मध्यम ही रहता है। तो इसका जो द्रव्य का जो घनत्व हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, मध्यम हो जाएगा, और गैसों का सबसे न्यूनतम होता है, गैस तो ज़्यादा बिखरी हुई होती है, ठीक है, तो ये चीज़ है। फिर है अणुओं के मध्य दूरी, ठीक है। अब अणुओं के मध्य दूरी यानी कि आपको भी देखो पता होगा, कक्षा नाइन्थ है टेंथ है, उसके अंदर आप पढ़ के आई होंगे, ठीक है, क्या कि कोई भी आप पदार्थ लेते हो तो उसके अंदर परमाणु होते हैं या अणु होते हैं, ठीक है, और उनके मध्य में क्या होती है, अंतराणविक बल होता है, जिसके द्वारा वो क्या होते हैं, एक दूसरे के एकदम क्लोज रहते हैं, ठीक है, एकदम चिपके हुए रहते हैं। तो ठोसों के अंदर आपको पता है कि ठोस के अंदर क्या होते हैं, जो अणु होते हैं वो एक दूसरे के बहुत पास होते हैं, इसलिए उनके मध्य में दूरी भी क्या होगी, सबसे कम होगी, ठीक है। और अपने पास जो द्रव अवस्था है, द्रव अवस्था के अंदर क्या होता है, जो <clears throat> अपने पास दूरी होती है अणुओं के मध्य की, वो मध्यम आकार में रहती है, ठीक है, एकदम बीच की रहती है, ना तो ज़्यादा होती है और ना ही कम होती है, ठीक है, दोनों के मतलब एकदम बराबर रहती है। देखो जैसे बात आई गई है तो बल के आधार पर मैं आपको बता देता हूँ कि अगर अपने पास कोई भी पदार्थ है, ठीक है, तो उसकी दो प्रवृत्ति होती है। एक तो होती है आकर्षण प्रवृत्ति, एक तो होती है आकर्षण प्रवृत्ति और एक होती है अपने पास प्रतिकर्षण प्रवृत्ति। कोई भी पदार्थ है या तो क्या होता है किसी के पास रहना चाहता है या फिर दूर भागना चाहता है, दो प्रवृत्ति होती है, ठीक है। अगर आकर्षण प्रवृत्ति ज़्यादा होती है और प्रतिकर्षण प्रवृत्ति कम होती है तो उसको तो अपन बोलते हैं ठोस अवस्था। अगर आकर्षण प्रवृत्ति और प्रतिकर्षण प्रवृत्ति बराबर रहती है तो उसको बोलते हैं द्रव अवस्था। और आकर्षण प्रवृत्ति कम होती है और प्रतिकर्षण प्रवृत्ति ज़्यादा होती है तो उसको बोलते हैं गैसीय अवस्था। समझ पा रहे हैं ना भाई बात? आकर्षण प्रवृत्ति और प्रतिकर्षण प्रवृत्ति दो प्रवृत्तियां होती है, ठीक है। या तो कोई चीज़ क्या है एक दूसरे के पास में रहना चाहती है या फिर दूर रहना चाहती है। अगर आकर्षण प्रवृत्ति ज़्यादा है, पास रहने की प्रवृत्ति ज़्यादा है तो उसको तो बोलते हैं ठोस अवस्था। अगर आकर्षण प्रवृत्ति प्रतिकर्षण प्रवृत्ति दोनों लगभग क्या है बराबर है तो वो द्रव अवस्था में रहेगा। और अगर अपने पास आकर्षण प्रवृत्ति कम है प्रतिकर्षण प्रवृत्ति ज़्यादा है तो उसको अपन क्या बोलते हैं गैसीय अवस्था बोलते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है भाई। तो यहाँ से बात चलती है कि अणुओं के मध्य दूरी है वो ठोस में बहुत कम होती है, द्रव्य में मध्यम होती है और गैसों में अधिकतम होती है। इसी से जुड़ी बात जो मैंने अभी बल के आधार पर बताई है, अंतराण्विक बल है ठोस में सबसे ज़्यादा होता है क्योंकि वो एक दूसरे के ज़्यादा पास रहते हैं, द्रव्य के अंदर मध्यम होती है और गैसों के अंदर न्यूनतम रहती है। अच्छा, गंधक, देखो गंधक की बात करें तो गंधक के अंदर क्या होगा कि कोई चीज़ की सुगंध कितनी आ रही है, ठीक है। अब आपको भी पता है कि भाई ठोस को अगर आप रख देते हो टेबल की कोई सुगंध थोड़ी आती है, है? अगर कोई कह देता है कि टेबल के अंदर से सुगंध आ रही है, ठीक है, तो भाई अगर सेंट सांट डाल देते हो वो अलग बात है, बाकी लकड़ी की कोई सुगंध थोड़ी होगी, है। तो ये चीज़ है। और द्रव्य में थोड़ी बहुत गंधक पाई जाती है, थोड़ी बहुत तो क्या है मतलब लगभग मध्यम में आप मान सकते हैं इसको, ठीक है। जैसे सेंट है, ठीक है, तो उसके अंदर भी देखो द्रव्य ही भरा आता है, ठीक है, जब बाहर आता है तब क्या होता है बूंदों के आकार में बिखर जाता है, ठीक है, तो वो भी क्या होता है उसके अंदर भी सुगंध आती है। और गैसों का तो कहना ही क्या, ठीक है, अगर आप यहाँ पे सिलेंडर अगर रख देते हो और उससे अगर गैस लीक होती है तो आप वो पता है कि चारों घर में, चारों ओर क्या होती है घर में इसकी गंधक आने लगती है गैस की, ठीक है, तो ये चीज़ है।
तो गंधक है वो क्या होती है, ठोस में न्यूनतम होती है, द्रव्य में मध्यम में और गैस में अधिकतम होती है। गलनांक क्वथनांक की बात करें तो ठोस में निश्चित गलनांक होता है, द्रव्य में निश्चित क्वथनांक होता है और गैसों में क्रांतिक तापमान है। इसको एक बार ताला लगा लो, इसको अपन चैप्टर नंबर फिफ्थ के अंदर पढ़ेंगे कि क्रांतिक तापमान क्या होता है। उदाहरण के तौर पे आप ले सकते हो कि ठोस के अंदर जैसे कोबाल्ट, जिंक और सिल्वर, गोल्ड वगैरह है, ठीक है, सोना चांदी हो गया। द्रव्य के अंदर क्या हो जाएगा, H two O, D two O, ठीक है, ये तो अपना नॉर्मल जल है, ठीक है, सामान्य जल हो गया और डी टू ओ भारी जल है। फिर देखो गैस के अंदर जैसे O two, one two, C L two वगैरह ये गैसें हो जाएगी, ठीक है। तो ये है ठोस द्रव्य और गैस जो कि आपने छोटी क्लासों से पढ़ के आए हो, ठीक है। तो एक बार आप इसको क्विक रिवीजन कर लीजिए, अब अपन आगे चलते हैं, तो कर लीजिए। तो अब अपने आगे चलते हैं, ठीक है। कुछ एक जो डेफिनेशन आपने छोटी क्लासों में पढ़ के आए हैं, ठीक है, उसको एक बार फिर से दोहरा लेंगे। उससे पहले अगर अपन बात करते हैं कि अगर आपको अवस्थाओं को बदलना है एक दूसरे के अंदर, ठीक है, जैसे कि भौतिक अवस्थाओं में अपन ने पढ़ा है कि ठोस, द्रव और गैस, ये तीन अवस्थाएँ होती है द्रव्य की। अगर अपने को ठोस से द्रव्य में जाना है तो अपन को क्या करना पड़ेगा भाई, यहाँ पे ताप देना पड़ेगा, ठीक है, इसको तापित करना पड़ेगा, अपने से कह सकते हैं, तापमान बढ़ाना पड़ेगा। और द्रव्य से गैस में जाना है तो और तापमान बढ़ाना पड़ेगा, यानी यहाँ भी तापमान रहेगा, ठीक है। अगर आपको गैस से द्रव्य में जाना है, ठीक है, गैस से द्रव्य में जाना है तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, द्रवीकरण करना पड़ेगा, ठीक है। द्रवीकरण का मतलब बस यही है कि तापमान को घटाओ, तापमान को घटाओगे तो गैस क्या है वापस द्रव्य के अंदर आ जाएगी। अगर द्रव्य से ठोस के अंदर जाना है तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, तापमान और कम करना पड़ेगा, यानी यहाँ पे आपको जैसे बोल सकते हैं अपने जमाना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आपको डायरेक्ट ठोस से गैस में जाना है, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं, ऊर्ध्वपातन बोलते हैं, तो इस स्थिति के अंदर क्या होगा, ऊर्ध्वपातन, यहाँ पे क्या होगा कि डायरेक्ट ठोस है वो गैस के अंदर परिवर्तित हो जाएगा। जैसे कि अपने पास कपूर है, ठीक है, तो ये चीज़ है कपूर गौरम करुणावतारम संसार सारम, ठीक है, अब मुझे पूरा नहीं आता है, ठीक है, सुना हुआ है। तो ठोस से गैस है, ठीक है, ठोस से गैस में अगर जाओगे तो वहाँ ऊर्ध्वपातन होगा, ठीक है। अब अगर आपको गैस से ठोस के अंदर डायरेक्ट आना है, गैस से भी ठोस में आप डायरेक्ट आ सकते हैं, ठीक है, बिना द्रव्य को टच किए, ठीक है, द्रव्य से आप बिना गुजरे आप क्या हो सकता है, ठोस से गैस के अंदर भी जा सकते हैं, गैस से ठोस के अंदर। इसमें क्या करना पड़ता है आपको, इसके अंदर आपको संगठन करना पड़ता है, ठीक है, संगठन करना पड़ेगा आपको। तो ये बेसिक सी चीज़ है, ठीक है, जिसको आपको याद में रखना है।
अब देखो अपने आगे चलते हैं। <clears throat> ये आपको समझ में आ गया ना, अगर आपको अवस्थाओं को बदलना है तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे ठोस से द्रव्य के अंदर तापमान दो, द्रव्य से गैस के अंदर और तापमान दो। गैस से द्रव्य में आने के लिए द्रवीकरण करना पड़ता है, यानी तापमान कम करना पड़ता है। और द्रव्य से ठोस के अंदर आते हैं तब यहाँ पे क्या करना पड़ता है, तापमान और कम करना पड़ता है, ठीक है। अब यहाँ से ठोस से द्रव्य में जाते हो तो ऊर्ध्वापातन होता है, और गैस से अगर यहाँ पे आप ठोस में आते हो तो वहाँ पे संघटन होता है। अब यहाँ पे देखो नेक्स्ट अपना जो टॉपिक था वो था शुद्ध पदार्थ, ठीक है, कि शुद्ध पदार्थ क्या होता है। तो शुद्ध पदार्थ के अंदर क्या होगा कि जब किसी पदार्थ के सभी संगठन कण रासायनिक रूप से समान हो तो उसे शुद्ध पदार्थ कहते हैं। जैसे कि आपने अगर एक सोने की कोई भी मान लो एकदम शुद्ध सोने की एक बिस्किट ली, ठीक है, उसके अंदर क्या होगा, केवल सोने के अणु होंगे, ठीक है, सोने के परमाणु होंगे, ठीक है, अणु नहीं परमाणु होंगे, ठीक है। और अगर आप मान लो जल लेते हो तो जल के अंदर क्या होगा, केवल जल के अणु रहेंगे, एच टू एच टू होंगे रहेंगे। समझ में आ रही है ना भाई बात? तो ये चीज़ हो गई। अब यहाँ पे शुद्ध पदार्थ क्या होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, एक होता है तत्व है, एक होता है यौगिक है। तत्व के अंदर क्या होगा, तत्व में केवल एक ही प्रकार के पदार्थ पाए जाते हैं, ठीक है। इसके अंदर आपको क्या मिलेंगे, केवल एक ही पदार्थ, एक ही प्रकार के पदार्थ मिलेंगे आपको, ठीक है। जैसे आपने सोना लिया तो उसके अंदर केवल क्या रहेंगे, सोने के ही परमाणु रहेंगे, ठीक है, परमाणु चेंज नहीं होंगे। तत्व का मतलब क्या होता है, परमाणु, ऐसे आप समझ लो, तत्व का मतलब क्या होता है, परमाणु होता है, बस ये चीज़ है, केवल एक ही प्रकार के परमाणु होंगे। जैसे मैंने लिया H2 या O2 लिया तो H2 के अंदर केवल हाइड्रोजन है और O2 के अंदर केवल ऑक्सीजन है, ठीक है। P four phosphorus लिया तो इसके अंदर केवल फॉस्फोरस रहेगा। सल्फर लिया तो इसके अंदर केवल सल्फर के अणु होंगे, ये जो परमाणु है वो होंगे, ठीक है। तो आज पे समझ सकते हैं कि तत्व क्या होता है, एक प्रकार से परमाणु होता है। फिर है यौगिक। यौगिक क्या होता है, दो या दो से अधिक तत्व है जब एक निश्चित अनुपात में भाग लेते हैं तो उसे यौगिक कहते हैं, ठीक है। आपने तत्व पढ़े, ठीक है, आप समझते हो कि केवल परमाणु होते हैं, ठीक है, एक बार ऐसे समझ लो कि केवल परमाणु होते हैं। तो उसके आधार पर यौगिक क्या होते हैं कि अगर तत्व आपस में क्या होते हैं, संयोग करते हैं एक निश्चित अनुपात के अंदर, ठीक है। जैसे कि मान लो मैंने लिया एच टू ओ लिया, ठीक है, दूसरा जैसे मान लो मैंने एन एच थ्री लिया, तीसरा जैसे मान लो मैंने लिया C six H twelve O six glucose लिया। अब यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, दो या दो से ज़्यादा तत्व है, दो या दो से ज़्यादा तत्व है, दो या दो से ज़्यादा तत्व है, और सारे के सारे एक निश्चित अनुपात में है। कैसे? अगर मैं पूछूँ हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात क्या है तो आप यहाँ से झट से उत्तर दोगे कि दो अनुपात एक है। अगर मैं यहाँ पे पूछूँ नाइट्रोजन और हाइड्रोजन में क्या अनुपात है तो एक अनुपात तीन है, और कार्बन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का छः अनुपात बारह अनुपात छः है, यानी एक अनुपात दो अनुपात एक है। ये इनका निश्चित क्या हो गया अपने पास अनुपात हो गया, स्थिर अनुपात है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। तो तत्व क्या हो गया, मैंने कहा एक केवल आप मानो परमाणु है, ठीक है। यौगिक में क्या होगा, दो या दो से ज़्यादा परमाणु होंगे और निश्चित अनुपात में भाग लेंगे, ठीक है। जैसे एच टू ओ में हाइड्रोजन ऑक्सीजन का अनुपात दो अनुपात एक है। तो ये बात समझ में आ गई। अगले में चलते हैं मिश्रण। अब मिश्रण में क्या होता है कि वह पदार्थ है जिसमें दो या दो से अधिक तत्व या यौगिक शामिल होते हैं, यानी या तो तत्व है या यौगिक है, आपस में क्या होंगे, सम्मिलित होंगे, घुल मिल जाएंगे, ठीक है, तो उसको मिश्रण बोलते हैं। तो ये भी दो प्रकार के होते हैं, सहमांगी मिश्रण और विषमांगी मिश्रण। अब इसकी डेफिनेशन जल्दी से पढ़ लेते हैं। ये कहते हैं कि जब मिश्रण में घटक एक दूसरे में पूर्णतया मिश्रित हो जाए या अर्थात घटकों के कण संपूर्ण मिश्रण में एक समान हो, ठीक है, तो उसको अपन क्या बोल देंगे, सहमांगी मिश्रण बोल देंगे। अगर विषमांगी में क्या होता है कि जब मिश्रण में घटक पूर्णतया मिश्रित ना हो, अर्थात घटकों के कण संपूर्ण रूप से मिश्रण में समान रूप में न बिखरे रहे, ठीक है, तो उसको अपन क्या बोल देंगे, विषमांगी बोल देंगे। देखो डायरेक्ट सी बात बताता हूँ मैं आपको कि मान लो आपने पानी लिया और पानी के अंदर मान लो आपने चीनी घोल दी, या पानी लिया और पानी के अंदर नमक घोल दिया, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे मान लो आपने ये दो बीकर लिए, इसके अंदर मान लो आपने क्या कर दिया है, इस वाले में तो आपने पानी और चीनी घोला, इसके अंदर पानी और नमक है, ठीक है, तो पानी और नमक है पूर्णतया घुल जाएंगे इसके अंदर, और पानी और चीनी भी इसके अंदर पूर्णतया घुल जाएंगे। अब अगर आप यहाँ से कोई भी सैंपल उठाते हो, मान लो आपने ऊपर से सैंपल उठाया, नीचे से, बीच में से, कहीं से भी आपने मान लो सैंपल उठाया, तो वो सारे सैंपल एक जैसे होंगे, ठीक है। पानी के अंदर अगर आपने चीनी सही ढंग से घोल दी है तो आप उसको, उसका कोई भी सैंपल ले लो, ऊपर से नीचे से, ठीक है, बीच में से कोई भी सैंपल होगा ना तो उसका मिठास एक जैसा रहेगा। ऐसा नहीं है कि ऊपर ज़्यादा मिठास है, नीचे कम है और बीच में तो एकदम भी नहीं है, ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे जो मिश्रण के जो संघटक होंगे या फिर जो घटक होंगे वो क्या होंगे, पूर्णतया एक समान रूप से यहाँ पे क्या होंगे, बिखरे रहेंगे। जबकि इसमें देखो, जैसे मैं मैंने उदाहरण लिया पानी और तेल का, या फिर मान लो मैंने लिया पानी या फिर आप ले लो धूल का, ठीक है, या फिर मिट्टी, तो इसका मान लो आपने यहाँ पे क्या लिया है, मिश्रण लिया। अब पानी और तेल में देखो, जैसे मान लो आपने ये पानी लिया, इसके अंदर तेल डाल दिया तो तेल ऊपर ऊपर क्या होगा, तैरता रहेगा ऐसे, ठीक है, तैरता रहेगा। अब यहाँ पे क्या होगा कि तेल नीचे नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है, पेंदे पे तेल नहीं जाएगा, केवल ऊपर ऊपर क्या है, तैरता रहेगा। और यहाँ पे अगर मिट्टी के अंदर धूल डाल दोगे तो धूल नीचे बैठ जाएगी, ठीक है, और पानी ऊपर रह जाएगा, ठीक है, तो जिससे आप इनको अलग भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना भाई इस चीज़ के बारे में। तो ये होते हैं सहमांगी और विषमांगी मिश्रण। पहले आप इतना नोट कर लीजिए, फिर अपन आगे चलते हैं, तो कर लीजिए। नेक्स्ट अपने चलते हैं मूल मात्रकों की तरफ, ठीक है, मूल मात्रक।
ठीक है, अब मात्रक क्या होते हैं? जो पदार्थ की मात्रा को दर्शाने वाले जो चिन्ह होते हैं उनको अपन मात्रक कहते हैं। ठीक है, अब मात्रक दो प्रकार के होते हैं, एक तो होते हैं मूल मात्रक, एक होते हैं व्युत्पन्न मात्रक। ठीक है, अब मूल मात्रक क्या होते हैं? मूल मात्रक वो मात्रक होते हैं जो किसी अन्य मात्रक से व्युत्पन्न ना हुए हो। ठीक है, यानी कि मूल मात्रक जब बनते हैं तो कोई दूसरा मात्रक है उस पर इंटरफेस नहीं करता, ठीक है, शामिल नहीं होता, आप ऐसे कह सकते हो। केवल और केवल क्या होगा, एक शुद्ध मात्रक ही बनाया जाएगा। ठीक है, और इसकी भी गिनती स्थिर है। ठीक है, टोटल अपने पास अभी तक कितने हैं? सात है। ठीक है, सात मूल मात्रक लिए गए हैं। तो मूल मात्रक है, एक तो स्वतंत्र है, एक तो स्वतंत्र है। दूसरी बात है, मूल मात्रक क्या है? किसी दूसरे, किसी दूसरे मात्रक से व्युत्पन्न नहीं हुए हैं। ठीक है, जैसे मान लो कि जो सात है वो कौन कौन से हैं? सबसे पहले मान लो यहाँ मैंने मूल मात्रक लिख रहा हूँ और यहाँ उनके मान लो मैंने चिन्ह लिख दी। ठीक है, ये हो गई। जैसे सबसे पहले लेते हैं मूल मात्रक के अंदर जो है लंबाई। ठीक है, तो लंबाई है उसका देखो आपको चिन्ह कैसे लिखते हो, मीटर में लेते हो ज़्यादातर। ठीक है, जो ऐसा ही मात्रक है वो क्या है, मीटर है। तो लंबाई के अंदर कोई दूसरा मात्रक इंटरफेस कोई शामिल नहीं हो रहा है। ठीक है, केवल लंबाई का मात्रक मीटर है तो मीटर ही है, इसके अलावा इसके अंदर कोई दूसरा मात्रक है वो शामिल नहीं हुआ है। ठीक है, एकदम शुद्ध मात्रक है मीटर। दूसरा मान लो है समय, समय का जो चिन्ह है वो एस ई सी सेकेंड होता है। ठीक है, अब देखो जो सेकंड है या फिर जो समय है उसके अंदर भी कोई दूसरा यहाँ पे मात्रक नहीं मिला हुआ है, केवल सेकंड क्या है, एक शुद्ध मात्रक है, तो ये मूल मात्रक है। तीसरा जैसे मान लो द्रव्यमान है, अब द्रव्यमान में भी क्या है, कोई दूसरा मात्रक है हिस्सा नहीं ले रहे हैं। तापमान है, ठीक है, जिसको केल्विन से दर्शाते हैं, ठीक है, इसमें भी कोई दूसरा मात्रक नहीं मिला हुआ है। पांचवा जैसे मान लो कि आपने लिया विद्युत धारा, विद्युत धारा में भी क्या है, कोई दूसरा मात्रक नहीं मिला हुआ है, एम्पियर, एम्पियर होती है इसकी जो मात्रक है, विद्युत धारा हो गया। एक जैसे मान लो होती है ज्योति तीव्रता, ज्योति तीव्रता। अब ज्योति तीव्रता के अंदर क्या होता है, ज्योति तीव्रता का जो मात्रक है वो कैंडेला होता है। ठीक है, सातवां, सातवां अपने पास है पदार्थ की मात्रा, बस अपन को तो इसी से मतलब है, पदार्थ की मात्रा, इसका जो चिन्ह है वो एम ओ एल मोल है, ये तो रसायन है।
मोल का कंसेप्ट समझ गए, आगे जैसे इसी चैप्टर के अंदर है पूरा मोल अपना आपको समझाएंगे, ठीक है, इन डेप्थ तक। ये तो इंट्रोडक्शन चल रहा है, ठीक है। दूसरा जैसे मान लो अपने पास मात्रक होते हैं, वो होते हैं व्युत्पन्न मात्रक। व्युत्पन्न मात्रक, व्युत्पन्न मात्रक क्या होते हैं? जो मूल मात्रकों से बने हुए होते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लो मैंने उदाहरण लिया, मान लो घनत्व का लिया। घनत्व क्या होता है? द्रव्यमान बटे क्या होता है? आयतन। अब द्रव्यमान तो किस में लेते हैं? केजी के अंदर, और आयतन क्या होता है? लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई। तो यहाँ से क्या हो जाएगा? Metre into metre into metre, metre cube हो गया। यानी ऊपर क्या है? द्रव्यमान, नीचे लंबाई, द्रव्यमान और लंबाई दो मूल मात्रकों से बनी हुई एक मात्रक है। तो इस ये क्या हो जाएगी अपने पास है? व्युत्पन्न मात्रक। और लेनी है जैसे मान लो वेग है, वेग क्या होता है भाई? विस्थापन, विस्थापन बटे क्या होता है? समय होता है। तो यहाँ से विस्थापन मीटर में लेते हैं और समय सेकंड में, तो मीटर बटे सेकंड, ठीक है। तो मीटर लंबाई हो गई, सेकंड समय हो गया, तो ये भी एक क्या है? व्युत्पन्न मात्रक है। तीसरा जैसे मान लो आपने लिया त्वरण, ठीक है, क्या लिया है? त्वरण। त्वरण क्या होता है? वो होता है वेग बटे समय। तो वेग क्या होता है अपने पास? वेग होता है मीटर पर सेकंड और समय होता है सेकंड। तो ये क्या हो जाएगा? मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये भी क्या है? एक व्युत्पन्न मात्रक है। तो ऐसे आप चाहो उतने बना सकते हो। जैसे कि मान लो आपने लिया आ, बल ले लो, एफ इक्वल टू क्या होता है? एम ए होता है, न्यूटन होता है। वैसे तो इसका ऐसा ही मात्रक पर अंदर खोल के देखे तो हम केस क्या निकल के आएगा? ये हो गया के जी और वो होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है भाई। द्रव्यमान को के जी में और एम पी ये अपने पास जो त्वरण है वो किस में होता है? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर में। तो के जी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये भी क्या है? देखो तीन मूल मात्रकों से बना हुआ है, लंबाई, समय और द्रव्यमान से। तो ये होते हैं भाई अपने पास व्युत्पन्न मात्रक। अगली अगर अपन बात करें तो जो मात्रकों को मापने की जो पद्धतियां हैं, मात्रकों को मापने की पद्धतियां कौन कौन सी है? सबसे पहले तो है एम के एस, दूसरी है सी जी एस, तीसरी है एफ पी एस, और जो कि अपने पास सबसे फेमस है वो कौन है? एस आई, ठीक है। एम के एस के अंदर क्या होता है? द्रव्यमान। द्रव्यमान तो किसके अंदर लेते हैं? के जी के अंदर, ठीक है। नहीं, यहाँ अपने पास जो एम है, ठीक है, वो क्या हो गया अपने पास? लंबाई है, ठीक है। ये क्या हो गई? लंबाई।
ठीक है। और यहाँ पे मान लो मैं लिख लेता हूँ अलग अलग करके, यहाँ पे जैसे मान लो लंबाई है, और मुख्यतः इसके अंदर लंबाई, द्रव्यमान और समय ये रहेंगे। तो एम के एस के अंदर क्या होता है, लंबाई मीटर के अंदर लेते हैं, द्रव्यमान है वो केजी के अंदर लेते हैं, और समय है वो सेकंड के अंदर लेते हैं। सी जी एस के अंदर लंबाई लेते हैं सेंटीमीटर में, ठीक है, और द्रव्यमान लेते हैं ग्राम में, और समय लेते हैं सेकंड में। एफ पी एस के अंदर है जो लंबाई है वो लेते हैं फुट में, ठीक है, और जो द्रव्यमान है वो लेते हैं पाउंड में, ठीक है, और जो एस है वो हो गया सेकंड टाइम हो गया। और एस आई के अंदर यही है, एम के एस वाले रहते हैं। एस आई क्या है, एक संस्था है, ठीक है, जो क्या करती है, एक सामान्य मात्रक निकालती है, ठीक है। तो बेसिकली अपने पास है इंट्रोडक्शन में अभी तक तो अपन यहाँ तक पहुँचे, आगे भी बहुत है इंट्रोडक्शन तो, ठीक है। तो पहले आप ये इतना नोट कर लीजिए, फिर अपन आगे चलते हैं, तो कर लीजिए। तो अपने एक ही lecture के अंदर परिचय दे पाना थोड़ा मुश्किल है, ठीक है, अभी तक और भी चीज़ें बची हुई है इसके अंदर, ठीक है, तो वो अपने अगले lecture के अंदर कवर करेंगे, ठीक है। आज अपन ने क्या क्या पढ़ा है, आज अपन ने रसायन विज्ञान क्या है, उसकी शाखाएं क्या है, ठीक है, कितनी शाखाएं होती हैं, ठीक है, और द्रव्य क्या होता है, और द्रव्य के प्रकार पढ़े, ठीक है, ठोस द्रव्य गैस का अपन ने क्या पढ़ा वहाँ पे, अंतर पढ़ा है, ठीक है, शुद्ध पदार्थ है, ठीक है, और यौगिक है, मिश्रण है, अवस्थाओं को कैसे कैसे बदला जाता है, ऐसा ही ये जो सिस्टम वगैरह है, M K S, C G S, F P S, मूल मात्रक, व्युत्पन्न मात्रक वगैरह इतना पढ़ लिया अपन ने आज के lecture में, ठीक है। तो ज़्यादा वीडियो लंबा हो गया है, तो अपन एक काम करेंगे, नेक्स्ट lecture के अंदर बाकी बचा हुआ जो इंट्रोडक्शन पार्ट है, परिचय है, ठीक है, वो अगले लेसन के अंदर देंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट अपना lecture है वो भी परिचय के ऊपर ही रहेगा, ठीक है। तो जल्द ही आएगा अगला lecture है, तो तब तक के लिए पढ़ाई करते रहें। Jai Rajasthan.